Hello everyone, welcome to BSL Academy. Jharkhand Academic Council class 12th के मैथमेटिक्स के student अगर आप हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। हम में से बहुत सारे लोग इस बात को लेकर के अक्सर कंफ्यूज रहते हैं कि किन बुक्स को कवर कर लिया जाए, किन बुक्स को पढ़ लिया जाए Jharkhand Academic Council के लिए, जिससे कि हम लोग 100 में से 100 मार्क्स कवर कर सकें। तो देखिए, सबसे पहली बात मैं ये बता रहा हूँ कि ये जो मैं बात बता रहा हूँ, जो मैं बुक्स को रिकमेंड करूँगा, वो मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे बोल रहा हूँ। मैंने बहुत सारे student को पढ़ाए हैं और उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, तो मैं उसी के बेसिस पे, उसी को बेस बना करके आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। आप इस चीज़ को सुनिए, अगर आपको ठीक लगे तो आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। मेरे बहुत सारे student ने किया है और इसलिए मुझे लगता है कि ये बिल्कुल आपके लिए काम करेगा। मैंने भी क्लास 12th में इसी तरीके से पढ़ाई करी थी, मैंने भी Jharkhand Board से ही एग्ज़ाम दिया था, JVS से था, तो यही चीज़ मैंने अप्लाई किया हुआ था। सबसे पहली बात कि आपको पहला बुक जो कवर करना चाहिए वो है NCERT। शुरुआत में है आप, और इस वजह से मैं कहूँगा कि शुरू में NCERT को लाइन बाय लाइन एक एक क्वेश्चन को कवर करना चाहिए, question with example and with proof करना चाहिए। तो प्रॉपर तरीके से NCERT को पूरा पढ़िए अभी। और मैं ये क्यों बोल रहा हूँ अभी, क्योंकि जब आप सितंबर अक्टूबर में चले जाएंगे उस समय आपको बताऊंगा क्वेश्चन पेपर एनालिसिस करके कि किस तरीके से पढ़ना है आपको बोर्ड के लिए स्पेसिफिकली। देखिए, Jharkhand Academic Council में पूरा बुक को पढ़ने का नीड नहीं है। जैसे मैं बोलूँ अगर आपको कि बाइनोमियल थ्योरम, आप बाइनोमियल थ्योरम पूरा बनाते रह जाएं, लेकिन उसका एक क्वेश्चन आता है अगर पूरा सिलेबस पे एग्जाम होता है तो, जैसे a star b equal to 3 star 4, a star b equal to a plus b दे दिया और 3 स्टार 4 का वैल्यू पूछ दिया, तो पूरा बाइनोमियल बनाने का कोई सेंस नहीं बनेगा। लेकिन वो बाद का बात है। अभी मेरा काम क्या है, मेरा काम है अभी पूरा थ्रू आउट पूरे क्वेश्चन को बनाना, एक एक क्वेश्चन को बनाना, एग्जाम्पल को बनाना और प्रूफ को भी साथ ही साथ करते जाना। ये हुआ पहला पार्ट, पहला बुक। तो पहला बुक मेरे तरफ से रिकमेंडेड रहेगा, वो रहेगा NCERT। NCERT ही है, NCERT से ही क्वेश्चन आएगा। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है कि NCERT बनाना ही है, उसका कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। Point number 1। Second book जो है अपने पास वो है क्वेश्चन बैंक। क्वेश्चन बैंक मतलब Jharkhand Academic Council के जितने भी पेपर हुए हैं उन सभी पेपर से आए हुए सारे क्वेश्चन को बनाना। अनफॉर्चुनेटली मार्केट में ऐसा कोई बुक नहीं है जिसमें चैप्टर वाइज क्वेश्चन दिया हुआ है, और इसीलिए हमने आपके लिए BSL Academy पर chapter wise question bank upload किया है। तो BSL academy application download कीजिए, वहाँ पे जाइए, JAC maths question paper होगा चैप्टर वाइज, उसको जाइए और वहाँ पे आपको pdf मिल जाएगा। तो चैप्टर वाइज क्वेश्चन निकालिए और उसको बनाते जाइए। NCERT पहले ख़त्म कीजिए और चैप्टर वाइज क्वेश्चन बैंक बनाइए। पहला चैप्टर मान लीजिए for example relation and function खत्म किया तो रिलेशन एंड फंक्शन का सारा क्वेश्चन को पूरा बना लेंगे। डिफरेंशिएशन खत्म किया तो डिफरेंशिएशन का पूरा क्वेश्चन बना लेंगे। ये क्यों बोला, क्योंकि कुछ कुछ क्वेश्चन होते हैं वो आपके NCERT में नहीं होते हैं लेकिन आपसे पूछ लिए जाते हैं। जैसे for example log x to the base 10 का डिफरेंशिएशन पूछ लिया गया था पिछले साल शायद 2019 में।
और इस टाइप का क्वेश्चन NCERT में नहीं है, ठीक है ना। तो इसका मतलब यह है कि कुछ कुछ होगा क्वेश्चन जो थोड़ा सा अलग लॉग का प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन डाल दिया जाएगा एक मार्क्स के क्वेश्चन में, या थोड़ा सा वेरिएशन हो सकता है। तो ये सब वेरिएशन आपको कैसे पता चलेगा? ये सब वेरिएशन पता चलेगा आपको क्वेश्चन बैंक से। दूसरी और इम्पोर्टेंट बात ये भी है कि अगर आप क्वेश्चन बैंक कर लेते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन सा क्वेश्चन कितना बार रिपीट हो रहा है। तो वहाँ पे प्रॉपर तरीके से लिखा हुआ है कि ये क्वेश्चन कितना बार आया हुआ है, तो किस क्वेश्चन पे कितना फोकस करना है, ये भी आपको क्लियर कट आइडिया मिल जाएगा। दो बुक रिकमेंड किया, पहला बुक NCERT और दूसरा बुक क्वेश्चन बैंक। अगर आप इसको पूरा प्रॉपर तरीके से NCERT को बना लेते हैं, क्वेश्चन बैंक को बना लीजिए, और इसके बाद बुक रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, इसके बाद आपको एक बना लेना है शॉर्ट नोट्स, जिसमें हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को लिख लीजिए आप कॉपी में और उसको बार बार रिवाइज करते रहिए। तो मेरे हिसाब से ये दो बुक आपको 100 लाने में हेल्प करेगा। Hope this video help.